पिथमपूर ओद्योगिक शेत्र में होने वाले नगरपाली का चुनाव बहुत ही रोचक होने जा रहा है जहां भाशपा, कॉंग्रेस सहित, निर्दलिय प्रत्याशी भी चुनाव मेदान में उतर कर अपना भाग्य आजमार हैं उसी कड़ी में सागोर के वाड क्रमांक 22 के निर्दलिय प्रत्याशी संतोस बाई पती भुवान परमार को जनता का अपार समर्थन मिल रहा है निर्दलिय प्रत्याशी संतोस बाई पती भुवान परमार को मद्दाताओ से मिल रहे आश्रिवास से दोनों ही प्रत्याशीयों में चिंता का माहल देखते ही बन रहा है आपको बता दे कि निर्दली प्रत्याशी संतोजबाई का शेतर में बहुत ही अच्छा वेवार है और वाड नमबर 22 के मद्दाताओं का मन भी निर्दली प्रत्याशी संतोजबाई के पक्ष में दिखाई दे रहा है वहीं शेतर के युवा का कहना है कि हमेशा वाड 22 से कि निर्दली प्रत्याशी संतोजबाई को भारी मतों से विज्जय होनी की बात कह रहे हैं पिथभमपूर से संजय सोनगरा की रिपोर्ट यह रही हैं और हमारी गली भूट गंदगी रहती हैं आप आई और खड़े हुई हम आपके साथ है कि Kaluk Regierung की सरफाल के में भूत आशरवाध दिया है और हम इस आशिरवाध पर खरा उतरेंगे और हम जो जितनी मेहनत होगी हम करने के लिए तयार करेंगे और इनका कोई भी विश्वास हम तोड़ेंगे नहीं मेरा नाम परमार पिछले कई वरस्वोर से बहस्ता के खांग्रेश्ट दोनों के पारशथ दोके हैं और दोनों ही आपारसथ संत्थ किसी ने कुछ काम नैंक किया है नालिया बर्श आद मेनालिया का पानी रोड़ों पे आता है और किसी प्रकार की कुछ वेस्ता नहीं की गई है इस बार वाटकमांग बाईश के सभी मद्दातों का मन है कि निर्देली पारसत को लाएं और उनको जिताएं क्योंकि वाटकमांग बाईश से जो पत्यासी निर्देली पत्यासी है वहान भीया वो यहां के हर जन को अच्छे से जानते हैं, उनकी समस्याओं का हल करते हैं, एवे उनके अपने हैं, और बहुत अच्छा ही उनको समर्थन मिलदा है वाट करमांग बाविश से हैं मेरा पेला में अपने हम सभी का मन निर्दली पत्यासी संतोज भुहन परमार को जिताने का है और वो इस बार आएंगे पूरे बहुमत के साथ जित के आएंगे में निलेश परमार वार्त कमांग बाविस सागोर अमबिट का नगर हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले